नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। दोस्तों एक बार फिर आपके लिए एक और नई जानकारी लेकर आपके सामने हाजिर हो चुके हैं। यदि आपका एपीएल, बीपीएल, अंत्योदय कोई सा भी एक ration card बना हुआ है और आप सरकार से राशन का लाभ प्राप्त कर रहे हैं तो आज की यह जानकारी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है और सरकार की तरफ से आपके लिए एक बड़ी खुशखबरी निकलकर भी सामने आ रही है। क्योंकि दोस्तों यहाँ तक जो निःशुल्क राशन वितरण करने की योजना थी सरकार ने तीन महीने तक आगे बढ़ा दी है, इसकी अवधि आगे बढ़ा दी है। अब 15 करोड़ से ज़्यादा लोगों को निःशुल्क राशन तीन महीने तक फ्री वितरण किया जाएगा, जिसमें दोस्तों नमक, दाल, चीनी, आटा सभी यहाँ पर दिए जाएंगे। लेकिन दोस्तों क्या आपको गेहूं दिया जाएगा या फिर नहीं दिया जाएगा, इसकी जानकारी भी आप इस वीडियो में जानने वाले हैं। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले हमारा आपसे एक छोटा सा निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों अब हम यहाँ पर वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको ration card से जुड़ी हुई संपूर्ण जानकारी बताते हैं। उत्तर प्रदेश में योगी सरकार निःशुल्क राशन योजना तीन महीने के लिए फिर से बढ़ा दिया है। अब सितंबर तक यूपी के 15 करोड़ लोगों को निःशुल्क राशन वितरण किया जाएगा। इससे पहले यूपी में योगी आदित्यनाथ सरकार के वापसी के बाद छब्बीस माफ़ कीजिएगा दोस्तों 26 मार्च को फ्री राशन योजना को तीन महीने के लिए बढ़ा दिया गया था। जून में यह अवधि समाप्त होने जा रही थी, जिसे फिर से बढ़ा दिया गया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने अपने दूसरे कार्यकाल 100 दिन पूरे होने से पहले प्रदेश के लोगों को एक बड़ा उपहार दिया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ निःशुल्क राशन योजना को तीन महीने और बढ़ाए जाने का ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि अगले तीन महीने तक यूपी के 15 करोड़ लोगों को फ्री यानी कि फ्री राशन आगे वितरण भी किया जाएगा। निःशुल्क राशन स्कीम के अंतर्गत योगी सरकार के तरफ से परिवार को 35 किलो राशन, जिसमें दोस्तों चावल या गेहूं के साथ ही दाल, चीनी, खाद्य तेल, नमक जैसी खाद्य सामग्री को निःशुल्क दिया जाता है। सभी ration card धारकों को अंत्योदय दोस्तों एपीएल, बीपीएल और अंत्योदय राशन कार्ड धारकों के लाभार्थियों के परिवारों में फ्री राशन जून तक वितरण किया जाना था, जिसे अब आगे बढ़ा दिया गया है। इससे पहले मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने ऐलान किया था कि हम लोग परिवार कार्ड जारी करने जा रहे हैं। इसके अंतर्गत सरकारी नौकरी, रोजगार, स्वरोजगार से वंचित परिवारों को चिन्हित किया जाएगा। राज्य सरकार का प्रयास होगा कि हर परिवार के कम से कम एक सदस्य को नौकरी, रोजगार अथवा स्वरोजगार से जोड़ा जाए।
मीडिया रिपोर्ट से मिली जानकारी के अनुसार सभी पात्रों को पाँच किलो प्रति व्यक्ति चावल देने की बात कही गई है। अब तक पात्रों को ration card पर निःशुल्क तीन किलो गेहूं और दो किलो चावल वितरण किया जाता था, उन्हें दिया जाता था। लेकिन अब प्रदेश राज्य में गेहूं वितरण नहीं किया जाएगा। गेहूं की जगह चावल की मात्रा बढ़ा दी गई है। सभी ration card लाभार्थियों को अब गेहूं की जगह पाँच किलो चावल चावल ही वितरण किया जाएगा। यदि दोस्तों जानकारी को लेकर आपके मन में अभी भी कोई सवाल है, कोई डाउट है, तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं, सभी सवाल का जवाब आपको दे दिया जाएगा। और यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी थोड़ी सी भी पसंद आई है तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।